आज हमारे किचन में बनने जा रही है फेमस sindhi dal pakwan. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहता है, ये स्ट्रीट फूड है और इसका जो टेस्ट रहता है खट्टा मीठा, जैसे कि चाट बनता है, बस उस तरह से दाल हमारी चटपटी बनकर तैयार होती है और क्रिस्पी ये पकवान बनकर तैयार होता है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहता है। कहीं-कहीं सिंधियों में तो इसे शादी में एक बार ज़रूर बनाते हैं, शादियों वाला पकवान भी बोलते हैं इसे। और ये अंदर तक क्रिस्पी रहेगा, जब हम इसमें दाल डालेंगे तब भी ये सॉफ्ट नहीं होगा, क्रिस्पीनेस इसका बना रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं बहुत ही टेस्टी लाजवाब दाल पकवान कैसे बनाया जाता है। दाल पकवान बनाने के लिए मैंने दो कप मैदा ले लिया है परात में और इसमें अभी हम डालेंगे चार चम्मच, इस बड़े चम्मच से चार चम्मच ऑयल डालेंगे। घी नहीं डालना है, ऑयल ही डालना है। और इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं अजवाइन। इस तरह से हाथ के हाथ से घिसकर हम अजवाइन डालेंगे, नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे। तो पहले सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद जैसी ज़रूरत पड़ेगी तेल की तो और तेल हम इसमें डाल सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए इस तरह से अगर हम मुट्ठी बांधेंगे तो ये अच्छे से मुट्ठी नहीं बन रही है, मुट्ठी टूट जा रही है। तब हम क्या करेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच में इसमें और ऑयल डालूंगी ताकि इसका मोयन अच्छे से पड़ जाए और जो हमारे पकवान रहेंगे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और देर तक क्रिस्पी रहेंगे। आप इसमें चाहें तो आधा आटा आधा मैदा भी डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ मैदे से बनाया है, आधा मैदा और आधा आटा से भी आप बना सकते हैं। तो अच्छे से लड्डू इसका बनने लगा है, मुट्ठी बनने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे। घी डालने से क्या होगा, ये बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाएगा और जब हम दाल डालेंगे तो वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो हम तेल डालकर इसे बनाएंगे। आटा अच्छे से गुथ चुका है, थोड़ा सा तेल लगाकर इसे और ज़्यादा सॉफ्ट करेंगे। इसके बाद हम इसे 10 मिनट के लिए ढककर रखेंगे। तब तक हम दूसरी चीज़ें तैयार कर लेते हैं। तो हमने इसे ढक दिया है, साइड में रख देते हैं। तो अब हम बनाएंगे दाल। तो ये मैंने इसके लिए ली है आधा कप चने की दाल और ये है एक चौथाई कप तुअर की दाल। तुअर की दाल मैंने इसलिए ली है ताकि जो हम चने की दाल बनाएंगे तो उसमें बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। नहीं तो चने की दाल कभी बनाते हैं तो पानी पानी छोड़ने लगता है, अलग हो जाता है पानी पानी। और अब हम इसे अच्छे से धो लेते हैं। धोने के बाद डालेंगे कुकर में। तो मैं इसमें तुअर की दाल डाल के बना रही हूँ, आप चाहें तो सिर्फ चने की दाल से भी बना सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, हल्दी और कुछ काली मिर्च के दाने डाल दिए हैं और पानी डालेंगे और इसे बॉईल करेंगे। तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे कि चने की दाल पकने में थोड़ा सा टाइम लेता है। और चने की दाल भी हम पकाएंगे तो इतनी ज़्यादा नहीं पकाना है कि इसके दाने पूरे मैश हो जाएं, कुछ कुछ खड़े दाने रहना चाहिए। अब हमने, हमने इसका ढक्कन बंद कर दिया है पानी डालकर। अब इसकी सीटी लगाकर हम इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं और तीन से चार सीटी लगा लेते हैं। जब तक हमारी दाल पक रही है तब तक हम चटनी तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ धनिया पत्ता लिया है, पुदीना के पत्ता ले लिए हैं और इसके बाद हमने इसमें डाली है ये मिर्च। तो ये ज़्यादा तीखी नहीं है इसलिए मैंने एक मिर्च और डाली है तीखी वाली, तो मिर्च डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक के टुकड़े, इसमें लहसुन नहीं डालना है।
अब हमने इसमें डाला है स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा तीखापन अच्छा लगता है और नमक ज़्यादा रहता है तो और अच्छा लगता है। चाट मसाला और खड़ा जीरा डालेंगे, साथ में डाल देते हैं नींबू का रस और इसका ढक्कन बंद कर देते हैं। थोड़ा सा पीसने के बाद हमने इसमें डाला है पानी और आइस क्यूब डालकर फिर से पीस लेते हैं। चटनी तैयार हो चुकी है तीखी चटपटी। और यहाँ हमने आटा भी तैयार कर लिया है, अच्छे से आटा तैयार हो गया है, दस मिनट हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा आटा छिड़क कर एक बार अच्छे से मिक्स करके इस तरह के पेड़े हम तैयार कर लेते हैं और इसे हम बेलेंगे। आप छोटे बड़े जिस साइज़ में भी पकवान बनाना चाहें उस साइज़ में बना सकते हैं। तो मैंने ये पहला वाला हमारा छोटा वाला बना है। इसके बाद मैंने सभी पकवान थोड़े से बड़े बनाए थे। तो हमने यहाँ एक हमारा पकवान अच्छे से बेल चुका है और इसे पतला बेलना है। पतला इसलिए बेलना है क्योंकि हमें इसे थोड़ा सा पापड़ जैसा ही रखना है। और अब बेलने के बाद हमने इस तरह से छेद कर लिए हैं फॉक की सहायता से या चाकू की सहायता से। इससे क्या होगा, हमारे पकवान फूलेंगे नहीं, पापड़ के जैसे बनेंगे। तो इस तरह से मैंने एक पकवान तैयार कर लिया है, इसे हम रखते जाएंगे एक प्लेट में। इसी तरह से सभी पकवान बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा बड़ा बेला है इसे और इसी तरह से हम सभी पकवान बनाकर इकट्ठा रख लेते हैं। लेकिन रखना कैसे है इसकी, इसके लिए मैं आपको बता रही हूँ कि हमें इसे प्लेट में इकट्ठा करके नहीं रखना है, नहीं तो हमने जो प्लेट प्लेट में इकट्ठा करके रखा था तो हमारे पकवान कुछ ख़राब हो गए थे। तो इस तरह से कपड़े में फैलाते जाना है ताकि ये आपस में चिपके ना। ये देखिए कुछ पकवान मेरे ये मैंने बेल कर रखे थे तो ख़राब हो गए हैं, तो हमें कपड़े में फैलाते जाना है इस तरह से। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने तेल अच्छे से गर्म किया था। देखिए जैसे हमने डाला अच्छे से इसमें बबल्स उठने लगे और थोड़ा सा इसे दबाते जाएंगे ताकि ये हल्का सा बॉल बाउल जो रहता है ना, कटोरा रहता है, उसके जैसा इसका शेप आ जाएगा। और जब हम दाल डालेंगे तो दाल अच्छे से इसमें भरी रहेगी। तो अच्छे से हमने इसमें थोड़ा सा दबाकर इसको कटोरी नुमा कर लिया है और इसे हम थोड़ा सा कलर आने तक सेकेंगे। और इसी तरह से सभी पकवान हम सेक कर तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैं आपको एक और दिखा रही हूँ, ये देखिए। और इसे चम्मच या झरिए की सहायता से नीचे दबा देंगे, इससे क्या होगा, ये कटोरे नुमा हो जाएगा। ये देखिए ये भी हमारा पकवान तल गया है। सभी पकवान हमने फ्राई करके रख लिए हैं। अब हम दाल फ्राई कर लेते हैं। तो दाल भी हमारी यहाँ अच्छे से तैयार हो गई है, ना ज़्यादा पकी है और ना कम पकी है। और जो राहर की दाल की वजह से ना इसमें बहुत अच्छा टेक्सचर आया है, ये देखिए। और कुछ कुछ खड़ी दाल है और कुछ अच्छे से पक गई है। और ये चम्मच के हिस्से से अब क्या करेंगे, जो खड़ी दाल है उसे थोड़ा सा हम मैश करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पूरी खड़ी नहीं होना चाहिए, कुछ खड़ी रहना चाहिए और कुछ हल्की सी मैश रहना चाहिए। तो इस तरह से करेंगे तो दाल हमारी अच्छे से गाढ़ी बनेगी और मिक्स रहेगी अच्छे से, दाल दाल अलग नहीं रहेगी और पानी अलग नहीं होगा। ये देखिए अच्छे से दाल तैयार हो गई है। अब हम तड़का लगाएंगे। तो मैंने कढ़ाई में ले लिया है दो टेबल स्पून तेल और तेल डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं जीरा, हींग डालेंगे दो चुटकी, और इसके बाद डाल देते हैं बारीक कटा हुआ अदरक, हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई और सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेते हैं। और अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मैंने यहाँ बेसिक मसाले डाले हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ज़रूर डालना है, इससे दाल का कलर बहुत अच्छा आता है। तो सभी चीज़ें सभी मसाले डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा भूनेंगे और गैस की फ्लेम को लो रखना है क्योंकि हमने सूखे मसाले डाले हैं। और अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डाल देते हैं दाल और दाल को अच्छे से इसमें साथ में पका लेते हैं। और दाल में अच्छे से मसाले मिक्स करने के बाद अच्छा सा बॉयल आने के बाद हम इसमें और भी मसाले डालेंगे। तो अच्छा सा बॉयल आ गया है, दाल अच्छे से पक चुकी है। तब हम इसमें डाल देते हैं आमचूर पाउडर हल्का सा खट्टा करने के लिए, क्योंकि हमने टमाटर वगैरह नहीं डाले हैं। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। सभी चीज़ें मिक्स करने के बाद दाल में अच्छे से तड़का लग गया है, अच्छे से दाल तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे लास्ट में धनिया का पत्ता और दाल हमारी बनकर तैयार हो गई है। फिनिश करेंगे इसे धनिया का पत्ता डालकर। इसी तरह से हमने dal pakwan बना लिया है, दाल भी बना लिया है, पकवान भी बना लिया है। अब हम इसे सर्व कैसे करेंगे ये हम आपको बताते हैं। तो हमने dal pakwan रख लिया है और इसके साथ में रख लिया है कुछ चीज़ें, जैसे कि धनिया के पत्ते, लाल हरी मिर्च और ये मैंने दही हल्की सी शक्कर डालकर और छान कर ले लिया है। प्याज ले लिया है, नींबू ले लिए हैं, हरी चटनी और यहाँ सेव लिया है मैंने, या आलू भुजिया आप कुछ भी ले सकते हैं। और यहाँ पकवान भी है और दाल भी है। मैंने इसमें इमली की चटनी भी डाली है, इसमें रखना मैं भूल गई थी। तो इमली की चटनी लेना है। इमली की चटनी कैसे बनाते हैं इसका वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, आप जाकर देख सकते हैं। आप एक बार बनाइए और बहुत दिन के लिए, महीनों के लिए आप उसे सेव कर सकते हैं फ्रिज में रखकर। तो इस तरह से हमें रख देना है। ये देखिए इस तरह से सर्व करना है। अब दाल में हम डालेंगे प्याज, काफ़ी सारी प्याज डाल देना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इस तरह से सर्व कर सकते हैं। हरी चटनी डालेंगे, इमली की चटनी डालेंगे, खट्टी मीठी इमली की चटनी। इसके बाद डालेंगे दही और हरी मिर्च डालेंगे, कुछ धनिया के पत्ते डालेंगे
और ऊपर से बारीक वाली सेव डालेंगे या आलू भुजिया डालेंगे। और इसके बाद मैं आपको सुना रही हूँ कितना क्रिस्पी बनाया है हमारा पकवान। और लास्ट में हम डालेंगे इसमें नींबू का रस।
और इसे अब हम खाएंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहता है, मैं आपको शब्दों में नहीं बता सकती ये कितना टेस्टी रहता है। एक बार आप इसे ज़रूर बनाइए। मैंने तो बनाया और हमारे घर में पता ही नहीं चला कि ये कब ख़त्म हो गया। आप इसे इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं, स्ट्रीट्स में इस तरह से सर्व किया जाता है। जो हमारा पकवान रहता है उसमें दाल डालेंगे और अच्छे से चम्मच की सहायता से फैला देंगे। ये बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं पड़ता है, काफ़ी देर तक ये क्रिस्पी रहता है। अब इसमें हम सभी चीज़ें डाल देते हैं, हरी चटनी, इमली की चटनी, दही, प्याज, हरी मिर्च और धनिया का पत्ता, नींबू, सेव, ये सभी चीज़ें डालकर आप इसे चाट के जैसा सर्व कीजिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और इसे हम तोड़ कर दिखा रहे हैं आपको। देखिए बिल्कुल भी ये सॉफ्ट नहीं पड़ा है, अभी तक ये क्रिस्पी है। ये देखिए मैं इसकी आवाज़ आपको सुना रही हूँ। ये देखिए, आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। तो आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए दाल पकवान। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।